अगर आपने आई एस एस्प्रेंट वैब सीरीज देखी है यह नहीं भी देखी है तो आप इस जो वीडियो है इस में फाइब तिंग्स जो है फाइब टिप्स जो है जो आप उस वैब सीरीज से सीख सकते हैं जो आपको अभी नहीं लाइफ लॉंग तर काम में आएगी इस से इस प्रेंट वैब सीरीस से पाँची जीजा सेख सकते हैं इनको में पॉइंट आपको बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्रेल करोंगा जिसमें फर्स्ट पॉइंट आता है लव लव जो है यो फस्ट टाइम जो कर फस्ट टाइम लव जो होता है किसी बकती को पहला वाला यार जूल हुआ हमेंचा चलता है आप कितने भी पाटनर बदल हो अब कितने भी पार्टनर बहुत बदल जाए लेकिन जो पहला वाला प्यार जो होगा वह हमेसा आपको याद रहेगा उसकी मेमरी समेशा हमेसा डेमन में रहेंगी ऐसे अविलाश अविलास का फ्रॉप पह लास तर लास तक लेकिन जब वो अपने दोस्त के लिए इसको भी बलीदान कर देता है हि हाला कि बहुत से लोग संदीभ भीया को मेंटर मारें बहुत अच्छा मानने गुरू मानने हैं मैं भी मानता हो यसी बात है कि मैं नहीं कहता कि संदीभ भीया जिसए ग्रेट सबसे बड़ा मानता है और सामने वाले के लिए अपने दोस्त के लिए अपना कुछ बलीदार भी देता है आ अपने आप में बहुत बड़ी बात हैं this is impossible अब बाद सोचो इस सभाल के रखेра है लेकिन इसका मतलब है तर्मियान तैंम रहा तीन-चारे साल इसमें उसको भूला नहीं है किसकर पास है हमारे हमारे पास होते हैं दिन में तूट जाते हैं फ्यक्ड देतें कुछ भी अकडना हो जाते हैं उसके साथ साथ उसका रैपर भी है पतलबस मजीए उसका लवका लेवस्टोर ना कर पा रहा हो लेकिन यह चीज थी उसके अंदर फस्ट्व लवर जो होता है बहुत इंपोर्टेंट होता है सेकंड चीज जो हम उससे सीख सकते हैं वो यह है कि we are just like a tripod tripod कौनते उसके तीन दोस्त, तीन कुट्टे दोस्त, लाइफ में एक दो या तीन कुट्टे दोस्त होने चाहिए, क्योंकि जब भी आप कोई achievement अचीव करते हैं, जब भी कहीं आप success होते हैं, कुछ भी problems होती हैं, है कि हम देश के लिए तो बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकि मैं अंदर से बहुत खाली पन महशुज कर रहे हैं, क्योंकि हमारी सवकलता जो है, उसको हमें celebrate करने के लिए कुट्टे दोस्तों की जरूरत है, जो हमारे पास नहीं रहेंगे, इसलिए दोस्त का importance बहुत जरू क्या पड़ा है, कि एक दोस्त जो है, अपने दोस्त के लिए बहुत दूर से, हजार उकलो मिटर चलके, उसको treatment कराने के लिए हैदराबाद उस hospital में लेके गया, ना उसके कोई रिलेटिव काम में आए, ना कोई घरवाली काम में है, वो दोस्त, उसका Corona का COVID-19 का treatment करा रहा है उसको ये भी ड़नी कि मुझे भी infection हो सकता है, मैं इसे मुझे इससे दूर रहने चाहिए, नहीं, वो उसको खुद उठा के ले जा रहा है, खुद treatment करा है, अभी मैंने न्यूस देखिए, तो दोस्त का important समझो, ये रिलेटिव आपके कोई काम में आनी आने वाले है, कुछ ये साथ में होंगे, तभी उनकी लाइफ बहुत अच्छी चलेगे, सुख दुख में एक दूसरे का साथ देंगे, तो second point हो गया, दोस्त, first love और second, दोस्त, इन दोनों का चीज़ों का बहुत महात्पून है, number third आता है, plan B, जब भी आप किसी भी exam के तयारी करते हैं, आप IS क अगर आप किसी एक चीज में शिद्दस से लगी हैं, तो आपके पास plan B की जरूरत नहीं है, आपके पास plan B की तभी जरूरत है, जब आप 100% sure ना हो कि हम उकाम कर सकते हैं, अगर आप sure नहीं हैं, तब आपके पास plan B होना चाहिए, लेकिन अगर sure हैं, किसी भी exam के तयारी कर रहे हैं, life में कहीं भी जा रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, तब आपके पास plan B तभी जरूरी है, जब आपको plan A के ओपर 100% believe ना हो, तो plan B उनके लिए necessary है, जो जिनको 100% believe नहीं है, लेकिन जिनको 100% believe है, जिनों के दिमाग में, दिल में आये स्वास करता है, सुए उड़त तब भी वो सोचता है कि आज मुझे IS बनना है, रात को सोते समय भी IS के सपने आते हैं उसको, उसके लिए plan B की बिलकुल जरूरत नहीं, plan B की सबल उन लोगों के लिए जरूरत है, जो ऐसे मजे के लिए का IS की तयारी करने लगे, कुछ motivational videos देखके IS की तयारी करने लगे, कु किसी अधर एक्जाम की state PSC के फोकस कर रहा है, SSC कुछ भी, कोई भी आपका motto हो, कोई भी एक्जाम हो, उसके फोकस कर रहा है, उसके लिए plan B की जरूरत नहीं है, अगर आप 100% sure है, तो third thing होगी plan B होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, कि लोगों के पास होना चाहिए plan B, जो 100% sure नहीं है, जो 100% sure होना चाहिए, उसके पास knowledge आता है, तो critics ज्यादा हो आते हैं, एकदम लोगों की आलोचना करने लगते हैं, हर चीज में आलोचना देखने लगते हैं, तो आपका ही approach कभी नहीं होना चाहिए, आलोचना आपको पता होने चाहिए, कि क्या इसके प्रॉस और क्या इसके cons हैं, लेकिन आप आईस बनने बाले हैं, तो आपको हर problem का solution देना पड़ते हैं, है न, आपको problem पर focus करना है, तो इससे important चीज क्या है, कि आप उसके solution पर focus करना है, कि ये problem है, तो इसका ये solution है, तो solution पर यादधान देना है, धहर्या, धहर्या जब अभी आपके साथ आपके पास solution क्या है, प्रॉब्लम्स का, आप problem में solution को क्यों नहीं देखते हैं, आप हमेसा negative क्यों सोचते हो, तो हमेसा positive approach, और ऐसा नहीं है कि किसी IS exam में बस जरूरत होती है, आपके life में हर part में, हर किसी exam में यही अप्रोच की जरूरत होती है, और आपका जो कर रहे हैं तो बिजनेस बाले एरिये में कहीं पर भी किसी भी पार्ट में आपके लाइफ में हो हमेसा पॉजेटो अप्रोच की आवशकता होती है क्योंकि अगर आप हमेसा आलोचना करते रहेंगे तो आपसे लोग दूर भागते जाएंगे यही आई-एस-प्रेंट में धह पॉइंट जो था कि धहरिया अविलास को यहीं जी सिखाती है जो अविलास को आई-एस-बनने में बहुत इंपोर्टन रोल करती है तो धहरिया का आई-एस-बनने में बहुत इंपोर्टन रोल है क्योंकि धहरिया ही वह लड़की है जिसने अविलास को सिखाया है कि लाइ लास्ट में भी मैं सोच रहा था कि उसको कुछ बोलेगा लेकिन वो उस बैक सीरीज में जित्ता उन्होंने कंटेंट देना था और उनकी प्रडूशर थे उसको स्टोरी राइटर थे उनने एता ही रखा लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि लास्ट में अभिलास कुछ बो नंबर पूर्थ हो गया पॉजिब प्रोच हर लाइप के हर पार्ट में आपकोई काम में आएगा नंबर फिप्थ और लास्ट पॉइंट जो आता है वो यह आता है आपका होना आवश्रक है ना की लक्ष का मतलब क्या है समझते हैं आप इंपोर्टेंट होना की लक्ष नहीं है क्योंकि जब तक आप जिन्दा हो तब तक लक्ष रहता है जैसे ही आपकी म्रत्य होती है जैसे ही आपको कुछ हो जाता है लक्ष कोई काम कान नहीं रहता है जो फिप्थ पॉइंट है सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है लाइव का कि आप इंपोर्टेंट हो ना कि आपका लक्ष कहने का मतलब यह है कि जिंदिगी में कुछ भी हो जाए हो सकता है आप अपने टार्गेट को 100% के बाद भी अचीव नग कर पाओ तो इसका मतलब यह नहीं है कि लाइव खतम हो जाती है यह गुरी भाई का डायलोग मानता है और चाय के स्टॉल पर बैठा रहत लेकिन भी बहुत बड़ा लेसन दे आता है अगर आप थोड़ा भी धान दे के उसको सुनेंगे तो लाइट का सबसे इंपोसें लेसन दे के गया है तो जिंदिगी खतम नहीं होती है आई-एस नहीं बन पाए उसका मतलब नहीं तुमारे जिंदिगी खतम हो गई अभी बह लाइफ में आजाती है तो आप लाइफ के किसी भी एरिया में चले जाओगे तो हर जिगा आपको सक्सेस मिलेगी क्योंकि आपने अपने अंदर से अपने आपको खुद को बनाया है जो आपने इन्वेस्ट किया है ताइम वो आई-एस यूप-एस के लिए निवेस्ट नह जाए अंदर से अगर आपने ये चीज़े की है आई-एस की बनने के दर्मयान आई-एस की प्रिपरेशन करने के दर्मयान तो आप किसी भी फील्ड में जाओगे आपको कोई आसफल नहीं कर सकता क्योंकि आर्ट्स के स्टूरेंट कभी भी आसफल हो नहीं सकते मैं बता दे हो जाए जैसे आपने स्टीपन हौकिंस की मूवी देखिए तो इसमें एक लास्ट में डायलोग बोलता है स्टीपन हौकिंस जब वो चेर पर बैठे हैं उनका सारा नीचे का पार्ट पूरा पैरलाइस हो गया है तब वो कहते हैं कि वेन दियर इस लाइफ दियर इसा होप बहुत इंपोर्टेंट कोट हैं का जब तक जीवन है तब तक आशा है जीवन खतम आशा खतम जीवन खतम टार्गेट खतम जीवन खतम हर चीज खतम तो लाइफ is most important not the target not the aim जब तक लाइफ है आपकी जब तक आप जिन्दा हो आप हर कुछ कर सकते हो लेकिन जिन्दा नही तो यह 5 points थे आपको life में हर point में आपके हर mode पे life के किसी भी mode पे हो यह 5 points आपको हमेज़ से help करेंगे hope आपको यह चीज बहुत अच्छे लगे होंगी अगर आपको लगता है कि ऐसे ही विशयों पर मुझे आपसे बात करने चाहिए ऐसे विशय जो आपके दिल के बहुत करीब है जो आपकी life को हमेसा अच्छा बनाते हैं ऐसे विशयों पर आप comment करिए तो मैं उन पर भी वीडि है ठीक है ओके थैंक यू